नमस्कार, आपका स्वागत है Raaznama TV पे। मैं पूनम आपके साथ।
सनी देओल के छोटे बेटे राजवीर देओल ने फिल्म दोनों से बॉलीवुड डेब्यू किया है। 6 अक्टूबर को उनकी फिल्म सिनेमा घरों में रिलीज हुई है। हाल ही में बेटे की फिल्म का प्रमोशन करते हुए सनी देओल ने इंडस्ट्री में नेपोटिज्म को लेकर बात की और उन्होंने इस पर अपना पक्ष रखा। सनी ने कहा कि अगर एक पिता अपने बेटे के बारे में बेहतर नहीं सोचेगा तो कौन सोचेगा। एक इंटरव्यू में सनी ने कहा, लोग नेपोटिज्म के बारे में बात करते हैं, मुझे काफ़ी समय तक इसका मतलब नहीं पता था। मैं सोचता था कि ये क्या, फिर जब इसका मतलब पता चला तो मैंने बाद में सोचा कि अगर एक पिता अपने बच्चे के लिए नहीं करेगा तो भला किसके लिए करेगा। सनी ने आगे कहा, चाहे वह एक्टिंग हो या फिर कोई भी इंडस्ट्री, हर पिता यही सोचता है कि वह अपने बच्चे की ज़िंदगी को कैसे आरामदायक बनाए। सनी ने कहा, नेपोटिज्म शब्द ज़्यादातर वो लोग इस्तेमाल करते हैं जिन्हें किसी कारण से सक्सेस नहीं मिली होती। वे अपनी निराशा व्यक्त करने के लिए इस शब्द का इस्तेमाल करते हैं, जबकि इस शब्द का कोई मतलब नहीं है।
इसी के साथ बने रहे Raaznama TV के साथ। धन्यवाद।